नमस्कार दोस्तों मैं जटेन अपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं क्रिप्टो मनी मंतरा के एक नए वीडियो में हैं आज के इस वीडियो में डिसकेशन करने वाले हैं क्रिप्टो रेगुलेशन बिल के बारे में जो की इसी सेशन के अंदर पार्लेमेंट में आ सकता है और यहाँ पर प्राइम मिनेस्टर नरेंदर मोदी जी की तरफ से यहाँ पर कुछ नियूस निकल कर आ रही है रेगुलेशन से रिलेटेट वो सारी चीज़ों के बारे में आप सब लोगों से डिसकेशन करेंगे इसी वीडियो के अंदर तो आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से कहना चाहूँगा अगर आप हमारे चैनल पर पहली बारी आए हैं तो सब्सक्राइब का उटन किया था जहां पर आप सब लोगों यह information दिये कि PM Modi to take final call on fate of cryptocurrencies in India यह सारी चीज़े हैं यह times now news की तरफ से बेसिकली यह news निकल कर आ रही है आपको पूरा article दिखाते हैं क्या हो क्या कुछ है पूरी की पूरी news तो आप अभी यहां पर देख सकते हैं यहां पर इसका जो यहां पर topic है यहां पर जो headline है वो है basically PM Modi to take final call on fate of cryptocurrencies in India यहां पर जो यहां पर highlight points है वो पता देते हैं आप सो लोगों को यहां पर लिखा है PM Narendra Modi to take final call on regulatory framework on cryptocurrencies related product in India मतलब कि यहां पर जो भी products cryptocurrencies से जुड़े हैं या फिर cryptocurrencies हैं उनके उपर जो भी regulatory framework बन रहा है उसके उपर PM Modi यहां पर जो है final call ले सकते हैं क्या कुछ यहां पर करना है यहां पर सारी जो है information आप वो बताएंगे cryptocurrencies related product like exchanges हो सकते हैं यहां पर कुछ wallet हो सकते हैं कुछ cryptocurrencies हो वक्ति हैं और जैसे कि आप WRX जानते हैं WRX इंडिया का ही cryptocurrency बेसिकली वजीर एक्सचेंज का cryptocurrency नेटिव token है उसके लावा MATIC है और भी बहुत सारे tokens है जो कि बेसिकली या फिर cryptocurrencies हैं जो कि इंडिया से related है उनके उपर जो है यहां पर regulatory framework में यहां पर जो है कुछ आ सकती है news बहुत जल्दी यहां पर निकल कर और उसी के लावा यहां पर आप देख सकते हैं a high level meeting convent on Thursday to discuss proposed changes to crypto bill and address concern of industry and RBI मतलब इसका बहुत ही साफ है यहां पर की Thursday मतलब कि कल यहां पर एक already meeting हो चुकी है जिसके अंदर जो भी changes जो की proposed है उस सब चीजों के बारे में discussion हुए crypto bill के अंदर जो भी यहां पर changes है और साथ ही साथ यहां पर crypto industry जो की इंडिया में जितने भी लोग है जितने भी पूरी industry के जो लोग है उन से basically यहां पर बातचीत करकर और यहां पर उनके concerns को भी address किया गया है और साथी साथ RBI के concerns को भी address किया गया कि इसको as a currency जो वो treat ना किया जाए और बहुत सारे और concerns से उन सब चीजों को यहां पर address किया गया है इस bill के लिए जो यहां पर जो final call होने वाली है उस चीज को लेके अब यहां पर एक चीज जो निकल कर आ रही है कि cryptocurrency and regulation of official digital currency bill 2021 is being deliberately in ongoing winter session of parliament मतलब कि इसी session के अंदर जो है वो यहां पर आ सकता है यहां पर यह bill जो है इस तरीके से चीज है निकल कर आ रही है और यहां पर और भी information है यहां पर कि जैसे final call जो है वो प्राइम मिनिस्टर नरेंडर मोदी ही लेंगे यहां पर और जो भी यहां पर जो भी changes होंगे वो यहां पर basically उसके ओपर discussion करेंगे और यहां पर आप देख सकते हैं a meeting of top government dignitaries was held on the matter to consider various view including those of reserve bank of india and industry stakeholder right मतलकी जैसे मैंने आपको बताया यहां पर की industry stakeholder और RBI की तरफ से जो भी concerns थे उसके ओपर यहां पर discussion होने वाली है और यहां पर basically discussion हुई है और इसके अलावा भी further discussion और भी होने वाली है Friday को as well before the final decision on regulations is taken right basically यहां पर जितने भी regulations जो भी regulations बनने है उससे पहले जो भी यहां पर जो final जो भी हां पर call होगी उससे पहले एक और meeting basically Friday को आज ही यहां पर होने वाली है तो उस सब चीजों के बारे में जैसे भी कोई information आईगी आप सो लोग बताएंगे यहां पर एक और चीज निकल कर आ रही है the options on the table including the outright ban on cryptocurrencies and partial ban on private cryptocurrencies and partial ban blanket regulation on all type of product based on digital coins on regulation according to a report in economics time यहां पर यह basically economics time में भी एक यह news आई थी तो उसके basis पर यह सारी चीज़े है कि private cryptocurrencies को जहां पर ban करने की बातचीत की जा रही है उसकी जगह पर यहां पर partial ban किया जा सकता है बदो कि कुछ coins को जो है बेसिकली हो सकता है कि वो ban करें कुछ coins को allow करें अब बता दे कि private cryptocurrencies के लिए already statement जो है वो parliament में दी जा चुकी है कि parliament में यह चीज़ का था कि private cryptocurrencies are all cryptocurrencies which are not actually launched by government तो जैसे bitcoin हो गया उसको भी पार्लमेंट में यहां पर यहां पर डिसकुशन होना है और किस तरीके की सारी चीज़े भी निकल कर आएंगी दीरे दीरे करके सामने और यहां पर और और चीज़ यहां पर निकल कर आएंगे दीरे दीरे करके सामने और यहां पर औ क्रिप्टो करन्सी और यहां पर यहां पर बैसिकली यही सेशन के अंदर यहां पर क्लियर कराने के लिए बात ही चल रही है अध्र नौट ऑन देर प्रपोस्ट लेशलेशन हाज अगरे बिंग प्रिपार यहां पर फाइनस मिनिस्टर के दुवारा ओरेडी जो ड्राफ्ट है यहां पर प्रिपेर कर लिया गया है और यहां पर यहां पर लेकर आया जा सकता है यहां पर वारलेमेंट में यह बिल तो यहां पर पूरे के पूरे इंटरस का जो कि क्रिप्το करंसी इंडस्ट्री के लोग है उनका पूरे इंटरस का यहां पर ध्यान रखा जा रहा है । इहां पर भूर्मेंट अपना भी यहां पर चीसे देख रहे है और जिस तरीके से यह टेक्नॉलिजिकल डव्लप्मेंट है तो यहां पर PM नरेंदर मोधी भी यहाँ पर पूरा interest ले रहे हैं इस चीज के उपर कि किस तरीके से यहाँ पर इसको regulate किया जाए ना कि ban किया जाए क्योंकि एक technology ऐसी है जो कि अभी धीरे-धीरे करकर आगे की तरफ grow कर रही है, cryptocurrency industry धीरे-धीरे grow कर रही है, अच्छी कासी बड़ी industry हो चु move होता है नजर आ रहा है, यह सारा का सारा सिनारियो जहाँ पर की बहुत जल्दी हमको कुछ regulations और bill related चीज़े जो हमको पारलेमेंट में देखने को मिल सकते हैं, तो दोस्तों यही कुछ update है यहाँ पर आज के इस वीडियो के अंदर, उमीद करता हूं कि आपको वीडियो का आप यह अच्छा लगा होगा, यहाँ पर वीडियो अच्छा लगा है, तो अफकॉस लाइक का बटन बिल्कुल दबा दीजेगा, ज्यादा दा शेयर कीजेगा इस वीडियो का अपने दोस्तों के साथ में और कमेंट करकर जरूर बताएगा कैसा लगा आपको आज का वीड आपने बाद, जैहेल वन्दमात रहूं